जाया नंदन श्री शनी देब को शीश नवाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रों में सबसे पहले ये क्यूं पूजे जाते हैं शनी जी पूजे जाते हैं क्यों है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सर्ताज शी शनी देव महराज नवग्रहों में है सेष्ट शनी जी लीला है मान शनी देव के चर्णों में तो जुकता ये जान नीलामबर के धारी है और वढ़न है इनका शान शर्ण में आने वालों के ये हरते कस्ट तमान रूप चतुर भुजशनी देव का जग से है नारा वाह थामली उसकी जिसने मन से पुकारा एक हात में त्रिशूल इनके दूजे में कुठा भगतों की नईया को करते भवसा गर से पाओ आओ तुमको अब इनकी लीला दिखलाते हैं क्यों है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नब ग्रहों के है सर्ताच शीशनी देव महराज एक बार छिड़ गया था भगतों नोगें में संग्रान कौन है शक्ति शाली सब में कौन है सबसे महाँ ब्रह्मा जी के पास गए फिर नब ग्रह थे सारे नयाय करो है ब्रह्म देव सब मिलकर पुकारे नब ग्रहों का जब प्रश्न सुना ब्रह्मा जी चकराए क्या उत्तर दू ब्रह्म देव ये समझ नहीं पाए एक को स्रेष्ट बताऊंगा तो दू जब गड़ जाए मैं नहीं पड़ता इस जगड़े में बला ये टल जाए क्यों है इतने शक्ति शाली तुमको बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं नब ग्रहों के है सर्ताज शेशणी देव महराज शेशणी देव महराज विश्णू लोक में जाकर उनके सन्मुक जोडे हाथ हम सब में हैं कौन स्रिष्ट बतलाओ हमको बाओ विश्णू जी भी प्रश्ण का उत्तर दे नहीं पाए शिव लोक का रस्ता नवगा को वो बतलाए शिव लोक से भी नवग्रह जब हो गय थे निराश हार के नवग्रह आ गए सारे इंद्र देव के पास इंद्र देव ने मदद को फिर नारद जी को देखा नारायन नारायन जपते नारद ने बोला हे नवग्रों हम तुमरी सारी शंक मिटाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सरताज शीशनी देव महराज नवग्रहों के है सरताज शीशनी देव महराज पृत्वी लोक में विक्रमदित नामक एक राजा हैं न्याया अधीशे है न्याय पलक वो तो कहलाता है उसके न्याय के चर्चे तीनों लोकों में मश्यूर तृदेव भी इनकी प्रशंसा करते हैं भरपूर आपके प्रशनों का उतर विक्रम ही दे पाएगा आप गहों में कौन सेस्ट है वही बत लाएगा नारद जी की बात सभी की समझ में थी आई पितवी लोक की राज सभी क्रेहों ने थी पाई सारे मिलके विक्रम के दर्बार में जाते हैं क्यों है इतने शक्ति शाली तुमको बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं नब ग्रहों के हैं सरताच शीशनी देव महराज नब ग्रहों के हैं सरताज शीशनी देव महराज सारे ग्रह फिर मिलकर उसके राजम जाते हैं नब ग्रहों के चर्णों में राजा शीशनवाते हैं राजा ने फिर नब ग्रहों का था सतकार किया वह आने का नब ग्रहों से कारण पूछ लिया हमने तुमारे न्याए के चर्चे राजा हैं सुने इसलिए हम तुमरे राज की राहे हैं चुने हम सब में से कौन सेष्ट है राजा बतलाओ हमरे मन की शंका विक्रम अब तो मिटाओ उनकी बात सुनी राजा विक्रम नुसकाते क्यों है इतने शक्ति शाली हम तुमें बताते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सर्ताज शीशनी देव महराज आपके मन की शंका को तो मैं सुल जाता हूँ नवग्रहों में कौन सेष्ट है ये बतलाता हूँ सामन नो धातुओं के आसन हमने रखवाए जिसको जो धातु पसंद हो उस पे बैट जाए सूर्यन सोना चंद्रन मोती गुरून लिय अपुकरा बुधने पन्ना शुक्र नहीं रामंगल मुगाता शनी देव को लोहा प्रियता लोहा अपनाए लोहे के आसन पे शनी जी आके बैट धाए विक्रम बीच सभा में फैसला देने आते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं अमकथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सरताच शीशनी देव महराज नवग्रहों के है सरताच शीशनी देव महराज आप सभी में कौन स्रेश्ट है कहना है असान आप सभी की शंका का मैं करता समाधान सबसे स्रेश्ट है धातू जिसकी सबसे वो महान सबसे मलिन धातू वाला सबसे नीचे लो जान सोने के आसन वाले सुर जी सबसे पहले आएं लोहे के आसन वाले शनी जी अन्तिम कहलाएं शनी देव अपमान ये अपना सह नहीं पाएं प्रोधित होकर शनी देव ने वचन ये सुनाएं ए विक्रम हम तुम अपनी शक्ती दिखलातें क्यूं है इतने शक्ती शाली तुमको बतलाते हैं हम कता सुनाते हैं नवग्रहों के है सर्ताज शी शनी देव महराज नवग्रहों के है सर्ताज शी शनी देव महराज शनी देव ने वक्र द्रिष्ट फिर राजा पर डाली राज पाट सब छीन लिया और हालत बुरी करी वन में भटकने को राजा फिर तो मजबूर हुए भूक प्यास से हुए व्याकुल एक तेली के पास गए कुछ खाना दो और पानी दो तेली दया करो काम करूँगा तुमरे घर में कोई काम दे दो रूखा सूखा कान दिया और भूसी में पानी बैल की जगा कोलू खिचवाओं मन में थी ठानी विक्रमदिति से कोलू अपना वो हकवाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कता सुनाते हैं नब ग्रहों के है सर्ताज शीशनी देव महराज मेहनत देख के विक्रम की से ठानी को दया आई एक रात को खाने पर दिया उनको बुलवाई हर कीमती से ठानी ने खूटी पर टांगा शनी देव अपने मन में ये विचार था ठाना अपनी महानत विक्रम को मैं अब दिखलाओंगा चोरी का इलजाम इस पर मैं दलवाऊंगा सेठानी का हार खूटी ने फिर निगल लिया तेली ने फिर विक्रम को जेलों में दलवा दिया हाथ पैर तुडवाने की फिर सजा दिलाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कता सुनाते हैं नब ग्रहों के है सर्ताच शीशनी देव महराज हाथ पैर तूटे विक्रम के दुख गना पाया शनी देव की शक्ति क्या है उसे समझ आया सच्चे मन से शनी देव का उसने किया आराधन नब ग्रहों में तो आप स्रेश्ट हो करता मैं वंदन जैसे ही विक्रम ने शनी की शक्ति को था माना वक्र द्रिस्टी हटाई शनी ने फल दिया मन माना पहला सा स्वारूप राज और पात सभी लोटाया विक्रम दितन शनी देव का जै जैकार लगाया चंदन कहता शनी देव भवपार लगाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सर्ताज शीशनी देव महराज